Hello students, welcome to my YouTube channel GS study point. चलिए छत्तीसगढ़ के जो मध्यकालीन इतिहास है उसको कंटिन्यू करते हैं, जिसमें आज हम जो है बस्तर के जो काकतीय वंश थे उसको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने जो है बस्तर के छिंदक नागवंशी शासकों को देखा था। अगर आपने इससे पहले के वीडियोस को नहीं देखे हैं तो आप चैनल के प्लेलिस्ट पे जाइएगा और वहाँ पे छत्तीसगढ़ स्पेशल करके एक प्लेलिस्ट बना है, वहाँ से जो है आप इससे पहले के सारे वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं भारत के ए, सॉरी बस्तर के काकतीय वंश। ठीक है, हम यहाँ पे सबसे पहले समझते हैं कि बस्तर में जो है काकतीय वंश की स्थापना किस तरह हुई थी। ठीक है, देखिए यहाँ ये वाला आप क्षेत्र देख रहे हैं, ये पूरा ये यहाँ पे दक्षिण भारत वाला जो क्षेत्र है, दक्षिण पश्चिम वाला। ठीक है, तो यहाँ पे जो है चालुक्य शासकों का राज था। ठीक है, यहाँ पे जो है चालुक्य राजवंश का शासन चल रहा था। इसी के अंतर्गत आता था एक वारंगल, वारंगल का क्षेत्र। ठीक है, जिसपे क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है कि जो मुस्लिम उस टाइम महमूद गजनबी के द्वारा जो है आक्रमण कर दिया जाता है। तो जो मुस्लिमों द्वारा जब यहाँ पे आक्रमण किया जाता है तो ये जो चालुक्य या वारंगल राज में एक राजा होते हैं प्रताप रुद्रदेव, ठीक है, ये इनसे बचने के लिए जो है ये छत्तीसगढ़ का ये आप देख रहे हैं बस्तर वाला क्षेत्र है, यहाँ पे जो है ये आके बस जाते हैं। ठीक है, किससे बचने के लिए? मुस्लिमों के आक्रमण के लिए। क्लियर? तो इतनी चीजें क्लियर हुई कि बस्तर में किस तरह से जो है चालुक्य या वारंगल के शासक आए। अब यहाँ पे इनके एक पुत्र होते हैं प्रताप रुद्रदेव के, उनके पुत्र होते हैं कौन? अन्नम देव। ठीक है, अन्नम देव। तो जब ये आते हैं प्रताप रुद्रदेव तो उस टाइम जो है बस्तर में क्या चल रहा होता है? छिंदक नागवंशियों का शासन चल रहा होता है। तो इसके जो अंतिम राजा होते हैं छिंदक नागवंशियों के कौन? हरिश्चंद्र देव। ठीक है, तो उनके साथ आक्रमण करके उनको पराजित करके जो ये अन्नम देव हैं, ठीक है, ये जो है यहाँ पे काकतीय वंश की स्थापना करते हैं। क्लियर है? तो किसकी स्थापना करते हैं, कौन करता है? तो अन्नम देव। इतनी चीजें अब क्लियर हुई। तो चलिए अब आप जो है ये समझ में आ गया होगा कि किस तरह से जो है बस्तर वाले क्षेत्र में काकतीय वंश की स्थापना हुई थी। अब इसको चलिए हम जो है डिटेल्ड में पढ़ लेते हैं। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे जो है बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं काकतीय वंश से, तो आप इसको ध्यान से समझते चलिएगा ताकि इससे संबंधित जिस तरह से भी क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे उसको आप करने में सक्षम होंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं बस्तर के काकतीय वंश। देखिए बस्तर में जो है सर्वाधिक समय तक शासन करने वाला वंश था काकतीय वंश।
ठीक है, वारंगल के शासक जो चालुक्य राजवंश के थे वो बस्तर के काकती क्षेत्र में शासन करने के कारण जो है काकती कहलाए थे। क्लियर थे, ये बस्तर में आए थे और बस्तर में जो है एक काकती क्षेत्र था, वहां पे इन्होंने शासन किया था, तो इसलिए ये जो है काकती कहलाए। इनके जो आ, जो आदि पुरुष रहे हैं, जो जो जिन्होंने जो है बस्तर में जो सबसे पहले आए थे वो थे प्रताप रुद्रदेव। ठीक है, मुस्लिमों के आक्रमण के डर से जो है ये बस्तर वाले क्षेत्र में पहुंचे थे। इनके पुत्र थे कौन? अन्नम देव। तो अन्नम देव ने जो है छिंदक नागवंशी के जो आखिरी शासक रहे हैं हरिश्चंद्र, उनको पराजित करके जो है काकती वंश की स्थापना की थी। और अपनी जो राजधानी इन्होंने बनाई थी वो कौन सी बनाई थी? तो मघोता। कौन सी राजधानी बनाई थी? मघोता। ठीक है, इनका विवाह हुआ था जो चंदेल की राजकुमारी थी, चंदेल राजकुमारी सोन कुमरा। ठीक है, इनसे जो है इनका विवाह हुआ था अन्नम देव का। क्लियर। आगे इसमें आपको एक चीज और याद रखनी है, बहुत ज्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन में से है कि अन्नम देव द्वारा जो दंते दंतेवाड़ा में आपके तराला ग्राम में जो संखनी डंकनी मंदिर का ए, नदी है, सॉरी यहाँ पे नदी कर लीजिएगा, नदी के संगम पर दंतेश्वरी मंदिर का इन्होंने निर्माण करवाया था। ठीक है, तो अगर पूछा जाता है कि दंतेश्वरी मंदिर कहाँ स्थित है तो आपको ऑप्शन में दंतेवाड़ा नहीं देगा, आपको देगा तराला ग्राम। ठीक है, तो आपको इसको याद रखना है कि दंतेश्वरी मंदिर जो है तराला ग्राम में संखनी डंकनी नदी नदी के संगम पर बना है। और किसने बनवाया था? तो अन्नम देव ने। इसके बाद आए थे शासक हमीर देव। तो इसमें आपको कुछ याद नहीं रखना है, बस याद रखिएगा कि हमीर देव थे जो क्या थे, काकती वंश के शासक रहे हैं। आगे आप याद रखिएगा, आगे आए थे भैरव देव। ठीक है, भैरव देव में आपको याद रखना है कि इनका विवाह जो है मेघावती, इनकी जो पत्नी थी, तो एक पत्नी थी मेघावती, जिनको जो है मेघई आरी केलिन कहा जाता है। इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ध्यान रखिएगा। और ये जो है आखेट में निपुण थी। ठीक है, और इन्हीं के याद में जो है बस्तर में एक साड़ी चलती है, मेघी साड़ी। ठीक है, तो इन्हीं के याद में जो है मेघी साड़ी जो है बस्तर में चलाई गई थी या बनी थी। ठीक है, आगे आपको शासक आए थे पुरुषोत्तम देव। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया था, ये जो है आपकी जो मंघौता राजधानी थी उसको बदल के जो है अपनी राजधानी किसको बनाई थी, बस्तर को। ठीक है, और इनको एक उपाधि प्राप्त थी, कौन सी उपाधि, तो रथपति की। तो और इस इस उपाधि को किसने दिया था इनको, तो उड़ीसा के राजा थे, उनके द्वारा जो है इनको जो है रथपति की उपाधि दी गई थी। और आज हम जो है बस्तर में जो है बस्तर का दशहरा मनाते हैं, गोचा पर्व मनाते मनाया जाता है, रथ यात्रा निकाली जाती है। तो ये सब का जो प्रारंभ जी किसने किया था, तो ये पुरुष पुरुषोत्तम देव द्वारा जो है बस्तर में गोचा पर्व, बस्तर का दशहरा जो पचहत्तर दिन का था, सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे पीएससी में क्वेश्चन आया भी हुआ है कि बस्तर का दशहरा कितने दिन का होता है, तो पचहत्तर दिन, ठीक है। तो इसका जो है प्रारंभ किसने किया था बस्तर में, तो पुरुषोत्तम देव ने, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज और ये याद रखना है कि ये जो है मंघौता से अपनी राजधानी बस्तर को बनाया था इन्होंने, ठीक। आगे चलिए देखते हैं, आगे आपको राजा याद रखना है प्रताप राजदेव, ठीक है। तो प्रताप राजदेव के टाइम पे क्या हुआ था कि इस टाइम गोलकुंडा के कुली कुतुब शाह की सेना से जो है ये बुरी तरीके से पराजित हो गए थे। इनके द्वारा जो है आक्रमण किया गया था और ये जो है इसमें पराजित हो गए थे, ठीक है। इतनी चीज इस इतनी ही चीज इसमें याद रखनी है। आगे वीर सिंह देव, इसने क्या किया था, आ, जो राजपुर का किला बनवाया था इसने, ठीक है। बस्तर में राजपुर का किला बनवाया था किसने, वीर सिंह देव ने। आगे आए थे आपके राजपाल देव, तो ये इनमें आपको याद रखनी है कि ये जो है उपाधि इनको प्राप्त थी किसकी, प्रौढ़ प्रताप चक्रवर्ती, ठीक है। उपाधियां बहुत ज्यादा पूछी जाती हैं छत्तीसगढ़ के पीसीएस है या कोई एग्जाम दे रहे हो आप छत्तीसगढ़ के रिलेटेड, तो उसमें उपाधियां पूछी जाती है। तो आपको याद रखना है कि प्रौढ़ प्रताप चक्रवर्ती की उपाधि उपाधि जो है किसने ली थी, तो राजपाल देव ने, ठीक है। और ये जो है मड़केश्वरी देवी के भक्त थे। मड़केश्वरी देवी जो है दंतेश्वरी का ही एक स्वरूप माना जाता है। आगे चलिए देखते हैं, दल आगे आए थे दलपत देव, ठीक है। दलपत देव जो है इन पर क्या हो, इसमें एक चीज याद रखनी है, इनके टाइम पे जो है बस्तर में जो है भोसला जो मराठा थे, ठीक है, तो भोसलों का जो है प्रथम आक्रमण हुआ था। और इनमें जो है नीलू पंत थे, ठीक है, जो भोसलाओं की भोसला के सेनापति थे, वो जो है पराजित हो गए थे, ठीक है। इनके द्वारा आक्रमण किया गया पर ये जो है हार गए थे। और इन्होंने जो है अपनी राजधानी जो है इन भोसला आक्रमण से बचाने के लिए इन्होंने जो है अपनी राजधानी बस्तर से कहाँ कर दी थी, तो जगदलपुर कर दी थी। तो याद रखिएगा, पहली जो राजधानी इन्होंने बनाई थी मंघौता में, फिर उसके बाद जो प्रताप रुद्रदेव आए थे उन्होंने बनाया था कहाँ, बस्तर। और फिर दलपत देव ने इस राजधानी को फिर बदला और कहाँ लेकर आए थे, तो जगदलपुर, ठीक है। तो इतनी चीज याद रखनी है। आगे इस इनके टाइम पे जो है बस्तर में जो है बंजारों द्वारा जो है वस्तु विनिमय व्यापार जो है प्रारंभ किया गया, या एक तरह से इसको समझ सकते हैं वस्तुओं का आदान प्रदान। जैसे कि अभी हम जो है कोई भी सामान जो है पैसे से खरीद सकते हैं, लेकिन उस टाइम क्या होता था जब वस्तु विनिमय के टाइम पे कि अगर एक यहाँ पे एक आदमी है, ये इंसान है, अब इसके पास जो है नमक है, इसके पास गुड़ है, ठीक है। अब इसको नमक की जरूरत है तो ये जो है अब, और इसको जो है गुड़ की जरूरत है, तो ये जो है इसको गुड़ दे सकता था और ये इसको नमक दे सकता था। तो इस तरह जो है वस्तु का जो है एक तरह से आदान प्रदान कर सकते थे। तो इसी को जो है वस्तु विनिमय व्यापार या प्रणाली भी कहा जाता है, जिस जिस टाइम पे बस्तर में जो है बंजारों बंजारों द्वारा जो है इसको प्रारंभ किया गया था। और इस टाइम प्रमुख वस्तुएं थी जिसका ज्यादातर जो है व्यापार किया जाता था वो था गुड़, नमक और लाख। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे आए थे राजा थे अजमेर सिंह। देखिए दलपत देव के दो पुत्र थे, एक दरिया देव और एक अजमेर सिंह। दलपत देव ने जो है अपने पुत्र को जो है अजमेर देव को उन्होंने जो है उत्तराधिकारी नियुक्त किया था। ठीक है, तो इसके बाद जो है बने थे कौन, अजमेर देव। इनको जो है क्रांति का मसीहा कहा जाता है, बस इस ये याद रखना यहाँ पे। दूसरी चीज याद रखिएगा कि यहाँ इनके दो पुत्र थे, लेकिन अजमेर सिंह जो है उत्तराधिकारी बन गए थे, जिस वजह से जो है इनका दूसरा पुत्र है वो उन उसको जो है क्रोध आता है और इसीलिए जो है उत्तराधिकार की यहाँ पे लड़ाई छिड़ जाती है। एक थी किसके बीच, दरियादेव और अजमेर सिंह के, लेकिन इसमें जो है अजमेर सिंह जो है विजयी होते हैं। ठीक है, आगे याद रखिए कि अजमेर सिंह के समय जो है 1770 ईस्वी में जो है कंपनी सरकार के जो प्रमुख थे जॉनसन, ठीक है, जिनका नाम क्या था, जॉनसन, और जो है जयपुर के जो की सेना और भोसलों के अधीन जो नागपुर की सेना ने इन पर क्या कर दिया था, आक्रमण कर दिया था, जिससे ये जो है पराजित हो गए थे। और पराजित होकर ये जो है डोंगर वाला जो क्षेत्र है वहां जो है ये चले गए थे। ठीक है, और इनके टाइम पे फिर शुरू होता है हलबा विद्रोह। याद रखिएगा क्वेश्चन पूछे जाते हैं हलबा विद्रोह से। तो हलबा विद्रोह जो है सत्रह सौ चौहत्तर में जो है ये डोंगर से स्टार्ट होता है और इसका नेतृत्व कौन करते हैं, तो कौन करते हैं, अजमेर सिंह करते हैं। ठीक है, ये एक तरह से हलबा विद्रोह हुआ क्या था कि देखिए जब अजमेर सिंह और दरियादेव के मध्य जो है सत्ता के लिए संघर्ष हो रहा था, तो यहाँ की जो जनजाति थी डोंगर की जो है हलबा जनजाति थी, उन्होंने क्या किया था, अजमेर सिंह का साथ दिया था। ठीक है, तो इस तरह जो है एक तरह से जो हलबा विद्रोह को उत्तराधिकार का संघर्ष भी कहा जाता है। इससे क्या हुआ था कि जब पहले आरंभिक स्थिति में जो है अजमेर सिंह ने क्या कर दिया था, दरियादेव को परास्त कर दिया था। पर जब दरियादेव ने जो है सत्ता प्राप्त करने के लिए जो वहाँ के जयपुर के जो महाराजा थे और नागपुर के जो मराठा शासक थे और जो अंग्रेज थे, ठीक है, इनकी जो है दरियादेव जो है सहायता लेते हैं। किसके विरुद्ध, अजमेर सिंह के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए। और इसमें जो है अजमेर सिंह की क्या हो जाती है, जब विद्रोह होता है तो अजमेर सिंह की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, और हलबाव जो इनके जो इनका जो हेल्प करते हैं हलबा जनजाति, उनका भी जो है बुरी तरीके से इनको परास्त किया जाता है, या फिर ये कीजिए बहुत ज़्यादा इनमें नरसंहार भी होता है। ठीक है, तो और उसके फाइनली जो है फिर राजा कौन बनते हैं, तो दरिया देव बनते हैं। और याद रखिएगा कि छत्तीसगढ़ का जो प्रथम जनजाति विद्रोह भी जो है आपके हलबा विद्रोह को कहा जाता है। क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, कौन से क्षेत्र में हुआ था, तो डोंगर।
अब देखिए आगे जो है जब दरियादेव आते हैं तो उस टाइम पे जो है मराठा बस्तर में फिर मराठा राज जो है स्टार्ट हो जाता है। देखिए दरियादेव जो है आ, जो मराठाओं से जो है हेल्प लेते हैं, तो जिसकी वजह से दरियादेव जो है मराठाओं के अधीन हो जाते हैं, मतलब मराठा जो कहेंगे वो उनको करना पड़ेगा, ठीक है। तो अप्रत्यक्ष रूप से जो है बस्तर में मराठा का राज स्टार्ट हो जाता है। और इनका जो शासनकाल होता है मराठाओं का बस्तर में 1778 से 1753 तक के होता है। तो अब जो है राजा कौन बनते हैं, तो राजा कौन बने, दरियादेव, ठीक है। और ये जो है ज़्यादा टाइम तक राजा नहीं रहते, सत्रह सौ सत्तर से अठारह सौ ईस्वी तक ही जो है ये शासन करते हैं। इनके टाइम पे आपको एक महत्वपूर्ण बात याद रखनी है, क्या, कोटपाट की संधि, ठीक है। कोटपाट की संधि जो है 6 अप्रैल 1778 को ही थी। क्वेश्चन आता है तो याद रखिएगा कि कोटपाट की संधि जो है 6 अप्रैल 1778 को हुई थी। दरियादेव की जो हेल्प करते हैं मराठा शासक, तो इन मराठा और दरियादेव के बीच जो है एक संधि हुई होती है, तो उनको भी याद रखना है कि जो भोसला शासक होते हैं उन और मराठा शासन और दरियादेव, उनके बीच की संधि है कोटपाट संधि। और कब हुई थी, तो 1778 ईस्वी में हुई थी, ठीक है। इस, इसमें क्या होता है कि बस्तर जो होता है, बस्तर वाला क्षेत्र, वो जो है भोसला शासन के अधीन आ जाता है, ठीक है। और नागपुर के भोसला के अधीन जो है रतनपुर के भोसला राजा बिंबा जी की ओर से, मतलब इस संधि को करने के लिए कौन आते हैं, तो जो नागपुर के भोसला के अधीन जो होते हैं रतनपुर के भोसला शासक, ठीक है। तो रतनपुर में जो भोसला शासक होते हैं त्रयंबक अविराज, ठीक है, वो जो है इसमें उपस्थित होते हैं इस संधि के लिए, ठीक है। इसमें क्या होता है कि प्रति वर्ष जो है दरियादेव को मराठों को जो है उनसठ हजार टकोली देना स्वीकार किया जाता है, ठीक है, कि दरियादेव जो है मराठों को उनसठ हजार टकोली देंगे। और इस टाइम पे ही जो है बस्तर जो है छत्तीसगढ़ का अंग बनता है, ठीक है। दरियादेव के टाइम पे बस्तर जो है छत्तीसगढ़ का अंग बनता है, तो इसको आपको याद रखना है। आगे इनमें याद रखिएगा दरियादेव के समय जो है सत्रह सौ पंचानवे में जो है भोपाल पट्टनम संघर्ष हुआ था। ये देखिए ये भी एक तरह से जनजाति ही विद्रोह था। तो जन जितने भी जो काकतीय वंश जब आया था बस्तर में, उस टाइम जी जितने भी जनजाति विद्रोह हुए छत्तीसगढ़ में वो इन्हीं के बीच हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम उसको डिटेल्ड, एक डिटेल्ड वीडियो में जनजाति, छत्तीसगढ़ में जनजाति विद्रोह करके जो है इसके बाद एक वीडियो लेके आऊंगे, उसमें हम जो है इसको देखेंगे। यहाँ पे बस ये सब देखिए कि किसके टाइम पे जो है क्या कौन सा विद्रोह हुआ था, इसको डिटेल्ड हम जो है नेक्स्ट वीडियो में करेंगे जनजाति विद्रोह का, ठीक है। तो दरियादेव के समय सत्रह सौ पंचानवे में भोपाल पट्टनम संघर्ष हुआ था, ये भी एक तरह जनजाति विद्रोही था, ठीक है। सत्रह सौ पंचानवे में जो है कैप्टन ब्लंट, ठीक है, ये प्रथम अंग्रेज यात्री थे छत्तीसगढ़ के जो बस्तर के सीमावर्ती क्षेत्रों की यात्रा की, किंतु ये जो है बस्तर में प्रवेश नहीं कर पाए थे, ठीक है। और ये जो है जो बस्तर का जो उत्तर बस्तर है, कांकेर वाला क्षेत्र, वहां से ये जो है वापस चले आए थे। तो याद रखिएगा कि प्रथम अंग्रेज यात्री कौन थे, तो कैप्टन ब्लंट, ठीक है। और याद रखिएगा कि बस्तर आने वाला, ये तो आए थे छत्तीसगढ़, लेकिन अगर पूछा जाता है बस्तर आने वाला प्रथम यूरोपीय यात्री, तो वो थे चार्ल्स इलियट, ठीक है, 1856 में। तो ये जो है आए थे बस्तर, ठीक है। और दूसरा जो है, जो कैप्टन ब्लंट पहली बार में वापस चले गए थे, वे जब दूसरी बार आते हैं तो वो जो है बस्तर आते हैं और दूसरे यूरोपीय यात्री बनते हैं कैप्टन ब्लंट। तो इसमें कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। बस्तर आने वाला प्रथम यूरोपीय यात्री चार्ल्स इलियट और दूसरा जो है कैप्टन ब्लंट, ठीक है। और ये दोनों जो है जो यूरोपीय यात्री जो बेंकिन जी भोसला के शासन काल में ही जो है छत्तीसगढ़ आते हैं। क्लियर। आगे चलिए देखते हैं, आगे शासक बनते हैं महिपाल देव, ठीक है। तो इसके टाइम पे आपको याद रखना है बस कि इसके टाइम पे परलकोट का विद्रोह हुआ था, ये भी जनजातीय विद्रोही था, ठीक है। ये हुआ था 1825 में और इनका जो नेतृत्व किया था वो कि इन्होंने किया था गेंद सिंह ने, ठीक है। तो जो अंग्रेज और मराठा जो है किस तरह से जो छत्तीसगढ़ में अपना शासन स्थापित कर रहे थे, तो उनके प्रति जो है असंतोष की वजह से जो अबूझमाड़ जो क्षेत्र था उसमें जो है शोषण मुक्ति अभियान जो है चलाया गया था। किसके रूप में, ठीक है, इसीलिए जो है परलकोट विद्रोह हुआ था कि मतलब किसके अगेंस्ट, तो अंग्रेज और मराठाओं के अगेंस्ट, ठीक है। परंतु जो है ये जो है असफल रहा क्योंकि इनके पास जो है अस्त्र शस्त्र बहुत ज़्यादा थे अंग्रेजों के पास, ठीक है, जिसका सामना जो है यहाँ के जो है आदिवासी नहीं कर पाए थे। और यहाँ पे यह याद रखिएगा कि छत्तीसगढ़ का जो प्रथम शहीद माना जाता है वो किसको माना जाता है, तो गेंद सिंह को, ठीक है। आगे चलिए देखते हैं, आगे है आपके भोपाल देव। तो यहाँ पे आपको याद रखना है दो विद्रोह हुए थे इनके टाइम पे, मेरिया विद्रोह और तारापुर विद्रोह, दोनों जो है 1842 में हुए थे। और मेरिया विद्रोह जो है वहाँ की दंतेश्वरी मंदिर है, वहाँ पे जो है नर बलि प्रथा चल रही थी, ठीक है। इसके अगेंस्ट जो है वहाँ के जो आदिवासी थे उन्होंने जो है इस नर बलि प्रथा को समाप्त करने के लिए जो है मेरिया विद्रोह चलाया था। क्लियर। आगे चलिए देखते हैं भैरम देव। भैरम देव जो है अंग्रेजों के अधीन जो है प्रथम शासक थे। इस टाइम जो है अंग्रेज जो कि अप्रत्यक्ष शासन स्टार्ट हो गया था छत्तीसगढ़ में, तो ये जो है अंग्रेजों के अधीन प्रथम शासक रहे हैं भैरम देव, ठीक है। और इन्हीं के टाइम पे हमने अभी ऊपर देखा था कि चार्ल्स इलियट जो है आए थे, तो इन्हीं के टाइम पे जो है चार्ल्स इलियट आए थे 1856 में, ठीक है।
और छत्तीसगढ़ संभाग का डिप्टी कमिश्नर या फिर पहला डिप्टी कमिश्नर जो बनाया, बना था वो था आपका चार्ल्स इलियट। ठीक है, तो याद रखिएगा, पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ संभाग का जो है या छत्तीसगढ़ का प्रथम डिप्टी कमिश्नर कौन था, तो चार्ल्स इलियट था। और ये कब बने थे, तो 1856 में। एक क्वेश्चन यहाँ पे और बनता है कि 1800 क्रांति, अठारह की क्रांति के टाइम पे जो है रायपुर का डिप्टी कमिश्नर कौन था। ठीक है, क्वेश्चन पूछा गया है कि अठारह की क्रांति के टाइम पे रायपुर का डिप्टी कमिश्नर कौन था, तो कौन था, चार्ल्स इलियट। ठीक, इसके टाइम पे तीन जनजाति विद्रोह हुए थे भैरम देव के टाइम पे। एक थे लिंगागिरी विद्रोह, दूसरा कोई विद्रोह और तीसरा है मुरिया विद्रोह। ठीक है, सारे विद्रोह को हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल से देखेंगे। बस याद रखिए कि भैरम देव के टाइम पे तीन विद्रोह हुआ था, लिंगागिरी, कोई और मुरिया। क्लियर। लिंगागिरी जो हुआ था वो 1856 में हुआ था और कोई जो अठारह में हुआ था और मुरिया जो विद्रोह था वो 1876 में हुआ था। ठीक है, आगे देखते हैं रानी चोरिस, ये जो है भैरम देव की पत्नी थी। इसमें आपको कुछ याद नहीं रखना, बस याद रखिएगा इनका नाम था जुगराज कुंवर और ये जो है छत्तीसगढ़ की प्रथम विद्रोहिणी कही जाती है। ठीक है, बस क्वेश्चन आपका यही पूछता है कि छत्तर छत्तीसगढ़ की प्रथम विद्रोहिणी कौन है, तो आपको बताना है रानी चोरिस, जो भैरम देव की पत्नी थी। क्लियर। आगे चलिए देखते हैं प्रताप देव, रुद्र प्रताप देव। ठीक है, तो ये जो है इन्होंने जो है अपनी शिक्षा जो ली थी वो कहाँ से ली थी, तो राजकुमार कॉलेज जो रायपुर में अभी भी स्थित है वहाँ से जो है इन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी। ठीक है, और इनका जो राज्याभिषेक हुआ था वो हुआ था 1908 में। ठीक है, इनकी ही पुत्री थी प्रफुल्ल कुमारी देवी, जो छत्तीसगढ़ की पहली एकमात्र महिला शासिका बनती है इनके बाद। तो ये कौन थी, प्रफुल्ल कुमारी देवी, जो रुद्र प्रताप देव की पत्नी थी। इन्होंने क्या क्या काम किया है, तो इन्होंने जो है रुद्र प्रताप पुस्तकालय का निर्माण किया था। आगे जो जगदलपुर के चौराहों पे बहुत शहर बनवाया था, ठीक है, तो किन्होंने बनवाया था, रुद्र प्रताप ने। और बहुत से सड़कों का भी निर्माण जो है करवाया था रुद्र प्रताप देव जी ने। आगे आपको बताना है कि देखिए जो यूरोपियों से युद्ध में जो है अंग्रेजों की सहायता की थी किन्होंने, रुद्र प्रताप देव ने। तो इसी वजह से उस टाइम भारत सरकार ने जो है इनको एक उपाधि दी थी, किसकी, सेंट ऑफ जेरूसलेम की। ठीक है, तो पूछा जाता है कि सेंट ऑफ जेरूसलेम की उपाधि किसको दी गई थी, तो रुद्र प्रताप देव को। इनके टाइम पे एक जनजाति विद्रोह हुआ था, भूमकाल विद्रोह, ठीक है, 1910 में। तो आपको याद रखना है कि भूमकाल विद्रोह जो है कब हुआ था, तो 1910 में, किसके शासनकाल के टाइम पे, तो रुद्र प्रताप देव के। आगे चलिए देखते हैं प्रफुल्ल कुमारी देवी, ये जो है रुद्र प्रताप देव की पर, पुत्री थी और इन्होंने जो है ये जो है छत्तीसगढ़ की एकमात्र प्रथम महिला शासिका थी। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है तो याद रखिएगा क्या थी, प्रथम महिला शासिका या एकमात्र, क्योंकि यही रही है बस छत्तीसगढ़ में महिला शासिका प्रफुल्ल कुमार देवी। इनके पति थे प्रफुल्ल चंद्र भंजदेव, पुत्र थे प्रवीण चंद्र भंजदेव। इनका जो राज्याभिषेक जो है 1922 ईस्वी में हुआ था। इनकी मृत्यु हुई थी सत्रह, सॉरी, 1936 में लंदन में। इनको एक रोग था अपेंडिसाइटिस नामक, जिसकी वजह से जो है इनकी मृत्यु हो गई थी। आगे जो इनके पुत्र थे प्रवीण चंद्र भंजदेव, ये जो है बनते हैं कौन, नेक्स्ट शासक, ठीक है। और ये जो है अंतिम काकतीय शासक रहे हैं। और 1966 में जो है गोलीकांड हुआ था जिनसे जो है इनकी मृत्यु हो गई थी। और यहाँ पे याद रखिएगा कि सबसे कम उम्र में विधायक बनने वाले शासक रहे हैं प्रवीण चंद्र भंजदेव, ठीक है। और 1948 में इनके टाइम पे बस्तर रियासत जो है भारत संघ में विलय हो गया था। ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा कि बस्तर रियासत का विलय जो है भारत संघ में कब हुआ था, तो 1948 में। किन के टाइम पे, तो प्रवीण चंद्र भंजदेव के टाइम पे, ठीक है। तो चलिए वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कोई कमी नजर आई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि उसको नेक्स्ट वीडियो में सुधारा जा सके। तो thank you, thank you for watching.